कनिष्ठ सहायक वाले सभी मित्रों, ये खबर आपने सुनी ली होगी। जो आठ लंबित परीक्षाएँ हैं, उनकी जाँच के लिए जो गठित एक्सपर्ट कमेटी है, उसने काम करना शुरू कर दिया है। Retired IAS S S Rawat की अध्यक्षता वाली कमेटी ने न्याय और आईटी विभाग के अधिकारी भी इसमें हैं, ठीक है, अध्यक्षता है उसके एस एस रावत। रावत ने बताया कि कमेटी ने एक बैठक कर लंबित परीक्षाओं का विवरण ले लिया है। इस मामले में कोर्ट के पुराने निर्णयों का आधार भी देखा जाएगा। तो मेन इसमें पॉइंट है कि इस टाइप के मामलों में कोर्ट ने कैसे पहले फैसले सुनाए हैं, उसको भी कमेटी ध्यान में रखेगी। दूसरा, तकनीकी तौर पर लीक की संभावनाओं को भी देखा जाएगा, यानी इनमें से कराई गई परीक्षाओं में से क्या कोई लीक हुआ हो सकता है टेक्निकल तरीके से या किसी भी तरीके से, तो वो सब कमेटी को देखना है। रावत के मुताबिक युवाओं के भविष्य से जुड़ा सवाल होने के कारण कमेटी से जल्द से जल्द अपनी रिपोर्ट सौंप देगी। तो यही हम मांग कर रहे हैं, इन आठ परीक्षाओं वाले सभी छात्र, निर्विवादित परीक्षा वाले सभी छात्र फिलहाल ये मांग कर रहे हैं कि आप जल्दी से जल्दी कमेटी की रिपोर्ट दो और उसके बाद जो भी परीक्षाएँ हैं ज्वाइनिंग दो या जिसमें डीवी होना है उसका डीवी करवाओ। जैसे कनिष्ठ सहायक परीक्षा है तो इसमें अंतिम परिणाम जारी होना है और डीवी होना है, ठीक है। तो इसको बहुत लंबी प्रक्रिया में न डाला जाए, इसको इस तरीके से न फंसाया जाए भर्ती को कि ये ठंडे बस्ते में चली जाए। पहले ही तीन साल इसको होने को है, है ना। तो हम नहीं चाहते इसको फॉरेस्ट गार्ड की तरह ये एक पंचवर्षीय योजना बन के निकले, ठीक है। पहले ही बहुत भविष्य जो है कनिष्ठ सहायक वाले अपना ख़राब कर चुके हैं, ना तो वो आगे तैयारी कर रहे ज़्यादातर छात्र, ठीक है। जो भी आंदोलन से जुड़े रहते हैं वो तो नहीं कर पाते, बहुत डिस्टर्ब होता है। तो कम से कम उनको एक क्लैरिटी तो मिले फटाफट कि मेरा इस वाली पोस्ट में हो चुका है, फिर वो उसके बाद आगे तैयारी करे ना करे वो उसकी इच्छा है, ठीक है। तो लेकिन जो जॉब हमने मेहनत से जो है तैयारी करके रिज़ल्ट हमारा निकला है, उसमें हम पास हुए, तो वो वाला हक हम अपना मांग रहे हैं, कोई ऐसा नहीं मांग रहे खैराती कि भाई दे दो, है ना। तो कमेटी से हमारा और आयोग से और सरकार से, धामी जी से हमारा यही अनुग्रह है सभी चयनितों का कि आप जल्द से जल्द कार्रवाई करेंगे और ऐसा हमें विश्वास है कि चयनितों के हित में ही निर्णय आपके द्वारा लिया जाएगा। धन्यवाद।